गर्मियों का मौसम आ चुका है और इंडिया में मोस्टली सभी जगहों पर टेम्परेचर जो है 36, 37 या इससे ज़्यादा डिग्रीज पर पहुंच गया है। तो ऐसे में अगर आपके घर में छोटे बेबी हैं तो क्या हम उनके लिए AC या कूलर का यूज़ कर सकते हैं? अगर कर सकते हैं तो अगर AC का यूज़ कर रहे हैं तो कितना टेम्परेचर होना चाहिए, AC और कूलर यूज़ करते वक्त किन बातों का हमको ध्यान रखना चाहिए, इसके बारे में आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि आप अपने बेबी के लिए AC या कूलर यूज करते हैं या नहीं। तो सबसे पहला सवाल कि क्या बच्चों के लिए AC/cooler का इस्तेमाल आप गर्मियों में कर सकते हैं? तो बिल्कुल आप बच्चों के लिए भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बच्चे छोटे हैं, बच्चों को भी गर्मी लगती है और जब बच्चे को ज्यादा गर्मी हो जाती है तो बच्चे की बॉडी पर रैश हो जाते हैं, घमौरियां हो जाती हैं और कई बार बच्चे बीमार भी पड़ जाते हैं। तो इसीलिए गर्मियों के मौसम में अपने बेबी के लिए आप AC या कूलर का इस्तेमाल कर सकते हैं, पर कुछ बातों का आपको बहुत ध्यान रखने की जरूरत होती है। सबसे पहली और इम्पोर्टेंट चीज जो होती है जिसकी वजह से बच्चे अक्सर बीमार होते हैं अगर आप AC या कूलर का इस्तेमाल करते हैं, तो वो ये देखिए, आप अपने बच्चे को AC या कूलर में सुला रहे हैं, अच्छा टेम्परेचर हो रखा है, रूम का ठंडा हो रखा है बिल्कुल, पर अचानक से ही मान लीजिए आपको बाहर जाना पड़ रहा है और आप बच्चे को उसी ठंडे टेम्परेचर से एकदम से बाहर लेके चले जाते हैं जहां पर बाहर बहुत ज्यादा गर्मी है, या फिर गर्मी से एकदम सीधा AC या कूलर में लेकर आ जाते हैं, तो ऐसे में जो टेम्परेचर में चेंज होता है इससे बच्चे अक्सर बीमार हो जाते हैं। बच्चे तो क्या बड़े भी बीमार हो जाते हैं। तो इस बात का आपको हमेशा ध्यान रखना है कि बच्चे को जब आप एक जगह से दूसरी जगह लेकर जा रहे हैं, AC और कूलर का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो पहले AC या कूलर को आपको बंद कर देना है, टेम्परेचर को नॉर्मल आने दीजिए, उसके बाद ही बच्चे को बाहर लेके जाएं। सेम ऐसे ही मान लीजिए आप कार में AC का यूज करते हैं और आपको लग रहा है कि अब मुझे कार से बाहर जाना है, कार में AC चल रहा था, तो उतरने से कुछ देर पहले, मतलब एक मिनट पहले ही आप AC ऑफ कर दें, ताकि जब तक आप कार रोकें और उस जगह पर जाएं तब तक नॉर्मल टेम्परेचर हो जाए। एकदम ठंडे से जब आप बाहर धूप में जाएंगे तो बच्चे को गर्मी लग सकती है। सेम ऐसे ही जब आप कार में बैठते हैं तो भी ध्यान रखें कि एकदम से कार में नहीं बैठना, ये कार एकदम गर्म होती है, पहले थोड़ी देर AC चला दें, खिड़कियां वगैरह थोड़ी खोल दें, जो अंदर हीट होती है उसको निकलने दें और उसके बाद ही आप बच्चे को उसमें बैठाएं। तो ये एक सबसे बड़ा रीजन होता है जिसकी वजह से छोटे बच्चे अक्सर बीमार हो जाते हैं। तो AC और कूलर यूज करते वक्त इस बात का हमेशा ध्यान रखें। नंबर टू, AC या कूलर का इस्तेमाल करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि अगर मौसम ठंडा है, आपको लग रहा है कि आपको खुद ठंडा लग रहा है, तो उस टाइम पर आप AC या कूलर का इस्तेमाल नहीं करें या कम करें तो चलेगा, पर अगर गर्मी का मौसम है तो जरूर इसका इस्तेमाल कीजिए। अब कूलर में आप फैन की स्पीड कम या ज्यादा कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, और AC में मेन चीज होती है कि कितना टेम्परेचर रखा जाए ताकि बच्चे को किसी तरह की परेशानी ना हो। तो अगर आपका बेबी न्यूबॉर्न है, बहुत ही छोटा है, मतलब अभी पैदा हुआ है या फिर एक महीने तक का बेबी है, तो उनके लिए आप जो AC का टेम्परेचर है वो 26 से 27 डिग्री पर रख सकते हैं। और अगर आपका बेबी दो महीने या उससे बड़ा है तो आप जो AC का टेम्परेचर है वो 24 डिग्री से लेकर 27 डिग्री तक रख सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि कितनी गर्मी आप जिस एरिया में रहते हैं उसमें है। नेक्स्ट होता है कि जब भी बच्चे को AC या कूलर में सुला रहे हैं तो ध्यान रखिए कि एकदम सीधे हवा के सामने बच्चे को नहीं लिटाना है। नेक्स्ट, बच्चे को गर्मियों में जब आप AC कूलर में सुला रहे हैं तो ध्यान रखें कि उनके कपड़े भी कंफर्टेबल होने चाहिए। तो आप अपने बेबी को ना कॉटन के फुल स्लीव्स के कपड़े पहनाइए और अंदर एक बनियान भी पहना कर रखिए। नेक्स्ट, AC या कूलर का इस्तेमाल करते हैं तो उनकी साफ सफाई का भी आपको ध्यान रखना है। जब भी AC आप चलाना स्टार्ट कर रहे हैं तो उसकी प्रॉपर सर्विसिंग कराइए, जो भी उसमें गंदगी है वो अच्छे से निकल जानी चाहिए, उसके बाद ही उसको यूज करें। और ऐसे ही कूलर की भी साफ सफाई होना बहुत जरूरी है। डेली उसमें फ्रेश पानी डालें और पानी टाइम टाइम पर चेंज करते रहें, वरना उसमें मच्छर हो जाते हैं और इससे बच्चा बीमार भी हो सकता है। एक और चीज आपको ध्यान रखनी है, स्पेशली अगर आप बेबी के रूम में AC का इस्तेमाल करते हैं तो देखिए जब AC हम यूज करते हैं रूम में तो उस रूम में थोड़ी ड्राइनेस हो जाती है। तो जो ड्राइनेस वाली गर्मी होती है ना कि सूखी सूखी सी गर्मी है और हवा में बिल्कुल भी नमी नहीं है, तो ऐसे में जब हम AC का इस्तेमाल करते हैं तो जो रूम है उसमें ड्राइनेस और भी ज्यादा हो जाती है। तो ऐसे में आपको ध्यान रखना है बेबी की स्किन का। बेबी की स्किन में आपको ड्राइनेस लग सकती है, बेबी के लिप्स ड्राई हो सकते हैं, आप खुद भी अपनी स्किन में देखेंगे कि ड्राइनेस एकदम से बढ़ जाती है। तो आपको ऐसे में बेबी के लिए क्या करना है, मॉइस्चराइजर अच्छा यूज करना है। बेबी की स्किन को दिन में 2 से 3 बार मॉइस्चराइज करें और साथ ही साथ रूम में एक अच्छे ह्यूमिडिफायर का इस्तेमाल करें ताकि रूम में नमी बनी रहे। हाँ, जब बारिश का मौसम होता है और जब हवा में नमी होती है, ऑलरेडी ह्यूमिड होता है, तो उस टाइम पर आप ह्यूमिडिफायर मत यूज कीजिए। लास्ट पॉइंट फ्रेंड्स, AC और कूलर का इस्तेमाल आपको बेबी के लिए गर्मियों में करना है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि आप पूरे दिन ही बेबी को AC या कूलर में रखें। जब आपको लग रहा है कि थोड़ा मौसम ठंडा हो गया है या शाम का टाइम है तो उस टाइम पर आपको थोड़े से खिड़कियां दरवाजे खोल देने चाहिए ताकि फ्रेश एयर जो है घर में आए, वेंटिलेशन अच्छे से हो जाए और उसके बाद फिर 1 घंटे बाद आप फिर से AC या कूलर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इन गर्मियों में आप अपने बेबी के लिए AC या कूलर का इस्तेमाल जरूर करें। जिस रूम में बेबी रहता है उसका ठंडा होना बहुत जरूरी है, वरना बच्चे को रैशेस, घमौरियां हो सकते हैं, बच्चा बीमार पड़ सकता है। जो चीजें मैंने बताई हैं उनका प्लीज प्लीज ध्यान रखें। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। Thank you for watching.